कोई औरत सेक्स कर लेती है, उसकी बॉडी में क्या चेंजेस आते हैं? सेक्स करने के बाद औरत की बॉडी एक अजीब सी शेप में कन्वर्ट हो जाती है और उसमें बहुत ज़्यादा हलचल महसूस शुरू होती है। सेक्स के बाद एक्चुअली ऐसा होता क्या है? सबके बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर नेहा मेहता। मैं एक सेक्स काउंसलर हूँ और पिछले काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। अपनी हर वीडियो के माध्यम से सेक्स से जुड़ी सही जानकारी आप तक पहुँचाने की कोशिश करती हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ सेक्सुअल स्टिमुलेशन मतलब एक्चुअली इंटरकोर्स के बाद फीमेल की बॉडी कैसा महसूस करती है और क्या क्या स्टेजेस होते हैं डिटेल में मुझे पता है आप ये वीडियो अंत तक देखने वाले हैं तो इस चैनल को अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो चलिए हम बात कर रहे थे शादी की पहली रात के बाद आने वाले बदलावों के कारण। सबसे पहले समझेंगे कि जैसे आप फोरप्ले की तरफ़ जाते हैं तो आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है। हार्ट रेट बढ़ जाता है तो आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं ऑक्सीजन की सप्लाई इंक्रीज होती है। ऑक्सीजन की सप्लाई इंक्रीज होगी तो आप गहरे लंबे श्वास लेना शुरू करेंगे। धीरे धीरे जैसी ब्लड फ्लो बढ़ रहा है तो आपकी जो वेसल्स हैं मतलब जो ब्लड की वेसल्स हैं, वो डायलेट होने लगेंगी और आपका पूरा शरीर लाल पड़ सकता है। गर्म हो जाता है, जैसे हम कहते हैं, गर्म हो जाएगा, शरीर लाल पड़ जाएगा और वो रेडी होता है सेक्स के लिए, इंटरकोर्स के लिए। ऐसे समय पे बहुत बार आपकी जो बॉडी है उसके कुछ पार्ट, जैसे क्लिटोरस, मतलब फीमेल के जो नीचे के लिप्स होते हैं वो बहुत बार फूल जाते हैं, वजाइना स्वेल हो जाता है और उनका कलर भी बहुत बार डीप रेड हो जाता है। ठीक है, इस फ़ेज़ के बाद का फ़ेज़ आता है जिसे हम कहते हैं प्लेट्यू फ़ेज़। प्लेट्यू फ़ेज़ में क्या होता है कि आपकी बॉडी धीरे धीरे थोड़ा सा डिस्चार्ज प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है। मेल्स के अंदर भी यही गर्मी ऐसे ही महसूस होती है, उनका पेनिस थोड़ा सा शेप में बड़ा हो जाता है और फीमेल के जो बूब्स हैं, ब्रेस्ट है, वो भी थोड़ी सी साइज़ में बड़ी हो जाती है, निपल्स इरेक्ट हो जाते हैं। फिर मैं बात करूँ कि सेकेंड फ़ेज़ में प्लेट्यू में एक्चुअली ल्यूब्रिकेशन स्टार्ट हो जाता है, मतलब धीरे धीरे वहाँ से थोड़ा सा डिस्चार्ज या मेल्स में प्रीकम आना शुरू हो जाता है, फीमेल में भी प्रीकम डिस्चार्ज आना शुरू हो जाता है। इसका मतलब है कि आपके वजाना बिल्कुल रेडी है, पेनिस बिल्कुल रेडी है पेनिट्रेशन के लिए। थर्ड फ़ेज़ को हम क्लाइमेक्स फ़ेज़ बोलते हैं। इसमें मतलब समझ लीजिए कि आप बिल्कुल पीक तक पहुँच गए हैं, आपका अराउजल सबसे ज्यादा हाई है और यहाँ जाके ये पीक को अचीव करके आपको रिलैक्सेशन महसूस होता है। पीक टाइम एक ऐसा टाइम है जो आपको सबसे ज्यादा प्लेजर की तरफ लेके जाता है। पीक तक पहुँच के आपकी बॉडी में से हैप्पी हार्मोन रिलीज होता है जिसको हम ऑक्सीटोसिन कहते हैं। ऑक्सीटोसिन हार्मोन आपकी बॉन्डिंग को इंक्रीज करता है, इसलिए सेक्स के बाद आप जब भी कर रहे होते हैं आपको लगता है यही मेरा पार्टनर है और मैं इसी से शादी करूँगी, यही सब कुछ है, क्योंकि वो आपकी बॉन्डिंग को इंक्रीज करता है। सेक्स के बाद अल्टीमेटली आपको ऐसा लगता है कि yes she is the right one और he is the right one. Last phase को हम रेजोल्यूशन फ़ेज़ बोलते हैं। रेजोल्यूशन फ़ेज़ का मतलब है कि आपकी बॉडी अब बिल्कुल वापस आ रही है, आपका वजाइना, आपका पेनिस, आपके टेस्टिकल्स वापस वापस अपने नॉर्मल स्टेट पे आ रहे हैं, ब्रेस्ट बिल्कुल नॉर्मल स्टेट पे आती है।
इस फ़ेज़ में आपको बहुत ज़्यादा आनंद की अनुभूति होती है और आप बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड से फील कर सकते हैं। ऐसा होता है आपको लगता है बस मुझे आपको उठाए ना, मुझे नींद आ रही है, मुझे रेस्ट करने दो, आपकी हार्ट बीट धीरे धीरे नॉर्मल होने लगेगी, साँसें धीरे धीरे नॉर्मल होने लगेंगी। इस फ़ेज़ को हम रेजोल्यूशन फ़ेज़ कहते हैं। इसके अलावा सेक्स अगर हम रेगुलरली मतलब शादी के बाद जैसे फीमेल रेगुलरली करती हैं, मेल्स रेगुलरली करते हैं, तो आपकी बॉडी का शेप, फिगर थोड़ा थोड़ा इंक्रीज होता है क्योंकि आपके हार्मोन इंक्रीज हो रहे हैं। कहीं ना कहीं आप रेगुलरली सेक्स में इन्वॉल्व रहते हैं तो आपकी ब्रेस्ट धीरे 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 साइज में थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, nipples erected, mostly erection increase हो सकता है। कई फीमेल्स में उनका जो बॉडी का शेप है वो चेंज हो जाता है, डिपेंड्स ऑन आप कितना रेगुलरली सेक्स में इन्वॉल्व रहते हैं। मेच्योरिटी के सिग्नल्स आने शुरू हो जाते हैं, आपका किसी पे ट्रस्ट because आपके अच्छे हार्मोन रिलीज हो रहे हैं वो इंक्रीज हो सकता है। कई फीमेल्स जब बहुत ज़्यादा हैप्पी रहती हैं तो उनका लोअर एरिया डेफिनेटली इंक्रीज हो सकता है, मेल में टमी का भाग आगे की तरफ बढ़ सकता है। यही धीरे धीरे चेंजेस आपके अंदर सेक्स के बाद आने लगते हैं। आप रिस्पॉन्सिबल हो जाते हो, आपके अर्जेस बढ़ने लगते हैं, हो सकता है आप नई नई चीजें, नई नई फैंटेसीज को एंजॉय कर पाएं। तो ये बहुत जरूरी है जानना कि क्या चेंजेस आपकी बॉडी में सेक्स के बाद आते हैं, आ सकते हैं। जितना आप हैप्पीली विदाउट फोर्सफुल उनके कंसेंट के साथ एंजॉय करेंगे तो आपकी बॉडी उतनी ही शेप में, शेप मतलब अ गुड सेक्सी शेप में धीरे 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 कन्वर्ट हो सकती है। That's why couple who keeps happy थोड़ा थोड़ा वेट गेन भी कर लेते हैं और कुछ एरियाज में उनका साइजेस बढ़ने भी लगते हैं।